नमस्कार, इंडिया एक्सप्रेस में आपका स्वागत है। त्यागी समाज की महापंचायत को लेकर पहले ही दलालों, समाज को बेचने वालों और दो रुपये की सदस्यता वालों से सावधान किया जा रहा था, क्योंकि समाज के लोगों को डर था कि कुछ लोग आंदोलन की दिशा बदलने का काम करेंगे। और जब लोगों को मंच पर बोलने नहीं दिया गया, माइक छीना गया या उन्हें माइक नहीं दिया गया, तो साफ हो गया कि मंच सत्ता के करीबियों के कब्जे में है। यह आरोप महापंचायत में आए तमाम लोग लगा रहे हैं, क्योंकि जिस सरकार के खिलाफ महापंचायत में जन सैलाब उमड़ा था, उसी सरकार के खिलाफ बोलने से मना किया जाता रहा। लोगों में इससे जबरदस्त गुस्सा रहा। महापंचायत में आए लोगों ने खुले आरोप लगाए हैं कि मंच पर भाजपा के लोगों का कब्जा रहा। सोशल मीडिया पर इन लोगों के खिलाफ जबरदस्त गुस्सा है। ये कुछ पोस्ट आप देख सकते हैं। लोगों का कहना था कि मंच पर जो हुआ वह ठीक नहीं था, जानबूझकर ऐसा किया गया जिससे महापंचायत सफल न हो, लेकिन सत्ता समर्थक इसमें कामयाब नहीं हो सके हैं, क्योंकि समाज के लोगों ने संदेश दे दिया है कि मान सम्मान के लिए कोई सरकार कोई दल हो, उसे सबक सिखा देंगे। मंच पर जो हो रहा था वह किसी से छिपा नहीं है। बड़ी बात यह रही कि उन युवाओं के मुंह में मंच वाले अपने शब्द डालने की कोशिश करते रहे जो इस मामले में जेल में रहकर आ चुके हैं। समाज के युवा एक बात भी बड़ी मजबूती के साथ कह रहे हैं कि दलालों ने अपनी औकात दिखाई, दलाली हमारे उसूल नहीं तोड़ सकती। बिरादरी ने अपना फर्ज निभाया और दलालों ने अपना। मंच जिनके हाथों में था उनसे तो तमाम जिलों के त्यागी महासभा के पदाधिकारी भी बेहद नाखुश है। मुजफ्फरनगर जिले से आए प्रताप त्यागी ने कहा कि मंच जिनके हाथों में था, ऐसा लग रहा था कि वह समाज के नहीं बल्कि भाजपा के समर्थक थे। जिस सरकार ने हमारे मान सम्मान को ठेस पहुंचाई उसके बारे में बोलना चाहिए। सरकार को एहसास हो और जो गलतियां सरकार ने की हैं उन्हें ठीक किया जाए। हमारे समाज की निन्यानवे प्रतिशत वोट भाजपा को जाती है और उसी पार्टी की सरकार भी है।